कुछ तो है कि आने वाले एपिसोड में क्या होगा और रिहान प्रिया की मां को जान से क्यों मारेगा और पूर्णिमा की रात को कौन से बड़े रहस्य का खुलासा होगा और महादेव का कौन सा बड़ा चमत्कार देखने को मिलेगा और किसकी नई खतरनाक वापसी होगी और कौन से बड़े दुश्मन का असली चेहरा सामने आएगा, ये सब मैं आपको बताऊंगा इस खास वीडियो में। और लेकिन उससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बाजू के बेल आइकन को भी दबा दें। झटका तो तब लगेगा जब तीन तेरह दो हजार इक्कीस की रात को जब चंद्रमा पूरी तरह से लाल हो जाएगा, तब रिहान अपने असली रूप में यानी कि आदि शाद के रूप में पूरी तरह से आ जाएगा और यह आदि शाद का रूप आधा चील और आधे शैतान का होगा, जिस वजह से रिहान के अंदर का शैतान दुनिया का सबसे शक्तिशाली बनने के लिए एक पवित्र आत्मा को जान से मारने की कोशिश करेगा, लेकिन रिहान प्रिया को जान से नहीं मारेगा, क्योंकि जब रिहान पूरी तरह से आदि शाद के रूप में आ जाएगा तब रिहान अपने शैतानी रूप में काफी गुस्से के साथ प्रिया के पास जाएगा और प्रिया का जोर से गला पकड़ के प्रिया को हवा में ले जाएगा। लेकिन रिहान अपने अंदर के शैतान को कंट्रोल करने की काफी कोशिश करेगा, जिस वजह से रिहान प्रिया से दूर चला जाएगा और बड़े राज का खुलासा होगा कि सबसे पवित्र प्रिया नहीं बल्कि प्रिया को जन्म देने वाली प्रिया की असली माँ रागेश्वरी है। इसी वजह से रिहान के अंदर का शैतान रागेश्वरी के पास जाएगा और रिहान प्रिया की असली माँ रागेश्वरी को जान से मार देगा, जिसके बाद रिहान अपनी बहन को धोखा देने वाले मोहित को जान से मार देगा और प्रिया को भी तीन तेरह इक्कीस की रात को अपनी सारी शक्तियों का एहसास हो जाएगा। और क्योंकि अपनी माँ रागेश्वरी की मौत होने की वजह से प्रिया रिहान को जान से मारने के लिए अपनी माँ की मौत का इंतकाम का बदला लेगी और एक रहस्यमय सबसे बड़े दुश्मन की वापसी होगी जो प्रिया की जिंदगी से जुड़ा होगा, जिसका सीधा कनेक्शन और किसी से नहीं बल्कि पानी के साथ जुड़ेगा और प्रिया का असली आदि नागिन का रूप सामने आएगा। और सबसे बड़े राज का खुलासा होगा कि प्रिया की असली माँ रागेश्वरी बानी की सबसे पुरानी सतयुग की दोस्त थी, जो और कोई नहीं बल्कि एक इच्छाधारी नागिन थी। और काली शक्ति आदि साथ रिहान को जान से मारने के लिए फरिश्ते ने प्रिया की मां के साथ प्यार करके प्रिया को जन्म दिया और प्रिया के जन्म का मकसद रिहान को जान से मारना है। और आप ये सब देखने के लिए कितने ज्यादा एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं और आप प्लीज इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।